वन डे पहले मैंने आपको MIUI 14 के लोगो, अबाउट पेज और बाकी चीज़ों के बारे में बताया था, लेकिन आज के डेट में MIUI 14 का अपडेट भाई इंटरनल टेस्टिंग के लिए रेडी हो चुका है और कौन कौन से डिवाइसेज के लिए कौन कौन सा वर्जन रेडी हुआ है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, जो कि हमारा GLOBAL, इंडियन, चाइना तीनों चारों कंट्री के लिए अवेलेबल है। तो चलिए आते हैं लिस्ट के ऊपर और देखते हैं कि कौन कौन से यहाँ पे Xiaomi, Redmi और Poco के डिवाइसेज हैं जिनके लिए MIUI 14 का ऑलरेडी भाई टेस्टिंग चालू हो चुका है और रेडी हो चुका है और उन्हें कब तक है जो देखने को मिलेगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, और कस्टमरों के वीडियो अगर आपको चाहिए तो मेरा सेकंड चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हेडलाइन जो कि MIUI 14 eligible devices and features जो कि अपडेट किया गया है 18 नवंबर को आज ही की डेट में, जो कि अंठावन मिनट पहले ही है, और ये इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और भाई यहाँ पे फीचर्स की बात करें ना तो मैंने एक ऑलरेडी डेडिकेटेड वीडियो दिया था जिसमें बताया था कि आपको MIUI 14 के अंदर क्या क्या फीचर्स मिलने वाले हैं और उसके अलावा बहुत कुछ मिलेगा, तो उस वीडियो का आप एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। लेकिन आज हम बात करते हैं भाई कौन कौन सा है जो डिवाइस के लिए रेडी हो चुका है, कौन कौन सा वर्जन देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सभी की जो टेस्टिंग है, जैसे कि यहाँ पे लीसा जो कि मेरे पास है Xiaomi का 11 लाइट एनी 5G, इसका ऑलरेडी टेस्टिंग है जो हो रहा है इंटरनल में, यानी बिल्ड है जो रेडी है, जो कि 14.0.0.6 होने वाला है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है यहाँ पे स्टार लिखा हुआ, जो कि स्टार डिवाइस जिसका कोड नेम है उसके लिए होने वाला है, क्योंकि सारे कोड नेम के हिसाब से जो रोम के अपडेट वगैरह आते हैं तो आपको पता होगा कि आपके डिवाइस का कोड नेम क्या है, तो आप चेक कर लेना, अदरवाइज गूगल पे सर्च कर लेना। और यह स्टार GLOBAL का। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है रेनन, और फिर यहाँ पे आपको फिर से स्टार देखने को मिलेगा, यहाँ पे मैड्रिन है, और यहाँ पे आप देख सकते हो सब डिवाइस के है, और यह लीसा EA GLOBAL कंट्री का। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है लीसा IN GLOBAL जो कि INDIA डिवाइस होने वाला है। फिर से यहाँ पे लीसा है अनदर, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है स्टार, और यहाँ पे इसी तरीके से कई सारे डिवाइसेस के लिए कोड नेम दिखाई दे रहे हैं जिनका अपडेट रेडी है। अब वर्जन की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले CHINA Builds की बात करते हैं, क्योंकि जो कुछ भी आता है पहले चाइना में जाता है, फिर GLOBAL और INDIA और बाकी तो जगह देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आप लिस्ट देख सकते हो। सबसे पहले हमारा Xiaomi का 13 Pro है जो कि अभी तक तो आया नहीं GLOBAL वगैरह, तो इसके लिए 14.0.4 रेडी है। उसी की तरह 13, 12S Ultra, 12 Pro, 12S, 12 Pro Dimensity edition, 12 Pro, 12, 12X, K60 Pro, K60, K50 Gaming, K50 Ultra, K50 Pro, K50, Mi 11 Ultra, Mi 11, Xiaomi का CV2, Xiaomi का CV1, Xiaomi का जो Mi 11 LE है जो कि INDIA और GLOBAL में Xiaomi 11 Lite NE के नाम से गया है वही है। उसके बाद Xiaomi का 12 SE, K40 K forty gaming, K forty pro, Pro plus, Mi Mix four, Note ten Pro five G, Redmi Note eleven Pro और प्रो प्लस। ये जितने भी डिवाइसेज है ना, इन सभी के लिए भाई MIUI 14 का अपडेट रेडी हो चुका है, जिसका वर्जन आपको साइड में लिखा हुआ मिल रहा है, जो कि 14 पॉइंट किसी का जीरो जीरो सेवन है, किसी का जीरो जीरो थ्री है, तो किसी का जीरो जीरो टू वन है, तो किसी का zero zero one nine eight something ऐसे ही है। तो इनके बाद इंटरनल टेस्टिंग फिलहाल चल रही है इस बिल्ड के साथ, और जब ये पब्लिक रोल आउट होगा जब आपको शायद 14.0.1 या 14.0.00 करके देखने को मिल सकता है। अब बारी आती है GLOBAL की कि GLOBAL में कौन कौन से डिवाइसेज आने वाले हैं। तो आप देखो भाई जो चाइना का लिस्ट है वो थोड़ा लंबा है और GLOBAL का बहुत कम है, क्योंकि सबसे पहले चाइना में जाता है, सब कुछ फिक्स हो जाने के बाद, सब कुछ सही हो जाने के बाद, वहाँ अपडेट मिलने के बाद वो GLOBAL में निकलता है। तो इसलिए GLOBAL में अभी फिलहाल आपको कम ही डिवाइस के नाम देखने को मिलते हैं, जो कि Xiaomi का 13 Pro, 13, 13 Lite, 12T Pro, Xiaomi 11T Pro, Xiaomi का Mi 11 Ultra, Poco F5, Poco F3, जो कि INDIA में Poco F3 है जो Mi 11X ही है। यहाँ पे Mi 11i, Poco X5 Pro, Poco X3 GT, Redmi Note 11 Pro Plus 5G। तो ये जितने भी डिवाइसेज है ना, इन सभी के लिए भाई GLOBAL में भी इंटरनल टेस्टिंग है जो चालू है इन सभी बिल्ड नंबर के साथ। उसके बाद आता है EEA कंट्री यानी यूरोप का। तो यूरोप के जो डिवाइसेज है वो है 13 Pro, 13, 13 Lite, 12T Pro, 12T, 12X, Xiaomi 11 Lite NE 5G, 11T Pro, Mi 11 Ultra, Mi 11 Poco F5, Poco F3, Poco X5 Pro, Mi 11i, Mi 11 Lite 5G। तो ये सारे GLOBAL के डिवाइसेज आ जाते हैं, जो कि भाई यहाँ पे चाइना के कंपैरिजन में काफ़ी कम देखने को मिलता है GLOBAL और EEA का, और उससे भी ज़्यादा कम हमें देखने को मिलता है INDIA का, जो कि आप देख सकते हो दो तीन ही डिवाइसेज यहाँ पे नज़र आ रही है, जो कि सबसे फर्स्ट पे Xiaomi का 11T Pro जो कि 14.0.0.3 है। उसके बाद Xiaomi 11 Lite NE 5G है जो कि हमारा 14.0.0.1 है, और अनदर यहाँ पे है जो Mi 11X जो कि मेरे पास है, ये दोनों डिवाइसेज हैं। तो जब भी अपडेट आएगा आपको वीडियो मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे Mi 11X Pro है जो कि 14.0.0.2 के साथ देखने को मिलता है। तो बस इतने ही है जो इंटरनल टेस्टिंग फिलहाल चल रहे हैं MIUI 14 के, जो कि अलग अलग कंट्री के लिए हैं। ऐसा नहीं कि भाई इन्हीं को मिलेगा, बाकी अदर डिवाइसेज को भी मिलेगा, बट इंटरनल टेस्टिंग चल रहा है। फिर लॉन्च होगा, फिर सबका बैचेज बनाया जाएगा, उसके बाद है जो रोल आउट किया जाएगा, तो उसके बाद फिर से आपको मिलेगा। और यह लिस्ट है जो बार बार अपडेट होता रहेगा। लेकिन आज के टाइम पे, करंट टाइम में इतने डिवाइसेज का इंटरनल टेस्टिंग है जो फिलहाल स्टार्ट है अलग अलग कंट्री के लिए, जो कि डे बाय डे इंप्रूव होने वाला है। और वहीं पे फीचर्स की बात करें ना, तो आप मेरा वो वीडियो चेकआउट कर लेना, आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। और ये है यहाँ पे फर्स्ट चाइना बिल्ड, जो कि सबसे पहले ये बना था और इन्हीं डिवाइसेज को मिलेगा। और यह है MIUI 14 का GLOBAL का डिवाइस, और यह है हमारा EEA का, जिसमें INDIA का नाम ही नहीं है। यानी भाई आपको पता ही ना, पहले चाइना GLOBAL, उसके बाद INDIA में लॉन्च होता है, तो सबसे पीछे ही INDIA में है जो मिलने वाला है, जिसमें 2-3 मंथ का गैप हो सकता है। उसके बाद यहाँ पे ये फीचर्स निकल के आता है, जो कि मैंने आपको वीडियो दिया है, उसमें चेक करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये सारी चीज़ें मैंने जो शो कर रखी है, तो उसे एक बार आप जरूर चेक कर लेना। आज का वीडियो कैसा लगा, कितना इन्फॉर्मेटिव रहा आपके लिए, आपके पास कौन सा डिवाइस है, कमेंट करके जरूर बताना। और पसंद आया और इसी टाइप का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको चाहिए टाइम टू टाइम, तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहेगा यार, सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि आपको रेगुलर अपडेट है जो मिलता रहे। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक guys tata and bye bye.